प्रेन फिर सिखने ब्लोग में स्वागत करती है हो कि आप लोग अच्छे मन स्वास्त होंगे आज सुबह भी 6 बजा हुआ दोस्तों आप सभी को हमारी और से गुद मॉनिंग दोस्तों अभी हम खाना वगेरा बना लिए हैं देखिए आज बहुत सारा मेरा काम हो गया सुबह उठें चार बचे भोरी पुरा खाना बना लिए और घर पुरा लीप आई कर लिए दोनों घर दोस्तों बकरी लोकों की मारों प्या लिए अब जल्दी से जाते हैं बारी क्यो बड़ा से बच्चा हुआ है दोस्तों तो खाना नहीं ले जा रहे हैं बनाया हुआ है चावल भात दार और रोटी सबजी अब जल्दी से जाती हूं पानी लेके दोस्तों वीडियो अगर लाइक नहीं कियोंगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लिज हैं दोस्तों सब कोई काम करने चले गाए है मम्मी अकेले है और एक चाचिक बेटी को भेजी आलू गिराने के लिए थोड़ा चात्माज आदमी रहना पड़ता हैं दोस्तों पचास केजी लगाते हैं आलू कि ब्लोक में बने रही है आप सभी को दिखाएंगे बारी जाके जल्दी जाते हैं फ्रेंड्स देख सकते हैं मैं पहुंच गई अपना बारी लेके हमर भाई कि लरफा है देखिए दोस्तों मेरे चाचा बना दे रहे हैं अभी मेरा लालू अलू रोपा हुआ हो गया मैं तो जली लियार गई थी कर देखिए दोस्तों इतना बड़ा बड़ा आख कर लेते हैं हम लोग घर में ही उसके बाद लगाते हैं ताकि तुरंथ एक सप्ता में निकल जाएगा तो सभी कोई अपने अपने खेतों में लगे हुए हैं और मैं चाचा लोग भी दिखाते हैं जब वीडियो सपर्ट कीजिए भीले आज में कैसे सुबह-सुबह काम करने लग जाते हैं तो आलू इसमें ढख रहे हैं जो बिच्छाया हुआ है लेके कुदाल से इसी तरह सारा अलू को देखिए हम लोग ढख लिए पूरा ढख फिर में घर जा रही हूं उतना दूर पैदल जाना पड़ेगा हमको क्योंकि घर में ही छुट गया है दोस्तो के दाना फिर लगाना आज यह सिर्षी आलू बहीर में लोग फिर सार्चो देते हैं टाकि आलू काटने को बाद को भी काटके ले आते हैं अब ममी बताई नहीं मैं पानी लेके दोड़े हुए आ गए दोस्तों फीस जाना है मेरा आलू तो रोपा गिया अब जल्दी जल्दी जा रही है घर फिर से आना है काफी दूर है घर दोस्तों 15-20 मिट लगेगा पैदल जाने में ब्लोक में बंधने रही है तो देख सकते हैं हम रास्ते बाते आते देखिए अभी धान देखिए पुरा पकने लगा किस परकार के पुरा लगा हुआ धान देखिए यह धान पक गिया है और धान नहीं पका हुआ बाल निकला हुए दोस्तों सब धान अलग अलग लगाया जाता है देखिए किस परकार के पुरा धान ल देकि इस परकार के मुर्गी लोग चबड़क रही है जाबी यहां रखा हुआ है घर खुलती हूं जल्दी से फ्रेंच तो देखिए हम लोग कहां रखते हैं कोठा में देखे सीडी लगाया हुआ है इसीडी के हेल्फ से हम लोग पुरचड़ जाएंगे उपर देकि उपर में भी है कोठा हम लोग बलते हैं सारा समान रखते हैं आलू प्याज होगेरा दोस्तों देकि सारा समान यहां बड़ावा डेख चीज अवे धान से जाते हैं रसन प्याज लोग भी दोस्तों कैसा रहता है कोठा जितने उतना उपर है उपर से फी देखिए इतना है किसी की च्छोटा कोठा रहता है उपर भी धरायन है पुरा काठ ही काठ है देखिए काट से ही आप जल्दी से ले लिये हैं लोट सरसो इतना सारा आप लमती हूँ निचे लम गई आप जल्दी से जाते हैं दोस्तों देखिए घार भी प्रसूख गया चका चक लग रहा है देखने में जुआसे चका है तो लोटनी ऐसा है द्याहती लोटनी खरिते नहीं हैं गर कहीं लोटनी बुनते हैं लोटनी निकल गए है हुआ ससे आप की दूर जायाग है दोस्तों हम तो फोजा भी किए है अभी फास्टिंग किए हैं तो इतना सुबह से काम करके ठग हैं, प्यास भी लग रहा है, आधास्टमी है, काम संपन कर लेंगे उसके बाद, पुजा अगरा करेंगे, कब से पुजा है पता नहीं, एलान सभी नहीं हो रहा है, जब से अगरा करेंगे, काम सभी नहीं हो रहा है, फ्यासा बेटा. मेरा वीडियो को सपोट किचेगा लाइक कीचेगा दोस्तों ऐसे आप लोग बनाते हैं कोमेंट में जडरुल बताईएगा फ्रेंट अफ्रेंचों देखिए हम अभी थोड़ा से जोरा टान लिये सीख रहते हैं मैं कभी ने किये हैं क्योंकि हमेसाथ आप लोग को ब्लोग मताए ही कि हम घर में नहीं रहते थे काफी दिनों सरा रहे हैं तो थोड़ा था सीखते हैं आलू विच्छा देती हूं थोड़ा सालू बच्चा हुआ है तो प्लीज मेरा वीडियो को लाइक एंद औ का सुभा होते ही सारे लोग अपने अपने खेतों में लग जाते हैं खेती करने के लिए हम लोग ज्यादा खेती नहीं कर पाते हैं जो लोग काम नहीं करते हैं दोस्तों उन लोग खेती बारी में लगे वे रते हम लोग तो पापा लोग जाते हैं प्लांट देखिए भी जा रहे हैं आलो दोस्तों देखिए मैं भी घर निकल रही हूं ले लिये हैं कुदाल और मौनी अगहां भी पैदल फीर जाना है दोस्तों आज की वीडियो में यहीं तकंत करती हूं आई होप कि हमारा वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो एक लाइक जरूर कर दिजिएगा और मेरे चैनल को निव आये हैं दोस्तों सब्सक्राइब भी कर दिजिएगा आप लोग को दिखाए हम लोग कैसा लोग बना रहे हैं दोस्तों आप सब कमेंट में बताईएगा अगले नेस बाइए